हालो अब्रिवन वेल्कम तो माई चैनल दर्पन आफ ग्यान माई टूटेश टोपिक इंगलिश टीजिट पेजिट एक्जाम सेट नमर त्री यानि प्रक्टिस तैट नमर थ्री तो आज हम प्रक्टिस अपने चैनल को सब्सक्राइब करेंगे अगर आप अपने चैनल को सब् चुकी है अगर आप यह तक आपने वीडियो नहीं देखा है तो लिंक आपको डेस्क्रीशन बॉक्स में मिल जाएगा कंटिन्यू करेंगे वाट यू बिल इस दा सब्टाइटल अप्ली वाट यू विल किस प्ली का सब्टाइटल है आप्शन है आज यू लाइक इट दा क लोग अफूल अफूल आई मेट अफूल इदेव फोरेस्ट अकस किस में किस प्ले से यह लाइन ली गई है तो अप्शन यह लाइक इट भी दा कॉमेडियो अफेरस सी दा टैमिंग अफ दस्रीव एंडी कोरियो नास राइड आंजर अप्शन ए अजू लाइक इट नेक्स रहे सब्सक्राइब यह वाला लोगू किसने स्पीक क्यानी किसने बोला है ऑप्शन ऐसले ऐसली और युडन और ऑप्शन सी एडम एडम और ऑप्शन दी जैक इस इसका सहिंग अंसर होगा उप्शन डी यह जैकूस की लाइन है एक्स्कूशन है बिलियम वर्ट्सवर्थ पोेट लॉर्येट कब बनी थे उप्षन एटीं 50 और सवन वी 1770 ऑप्षन-डी सॉरी ऑप्षन सी 143 ऑप्षन डी 1813 राइट अंजर होगा ओप्षन सी विलियंश वर्ण बाइन फॉर्ट थी में पोईट लौर्येट पनी थे और यह खुंसन इंग्लिश NASA इज़ी टी एक्जाम में कई बार रिपीट हो चुका है तो मोश्ट मोश्ट इम्पोरेंट पहरी वरी इंपोर्टेंट कुर्ट नेक्स्ट कुर्चन है डोरोथी वह इंफ्लूएंस्ट बिलियम वार्च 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 से बहुत ज्यादा प्रभावित थी वह कौन थी वह सही आंसर होगा option C sister वो उनकी sister थी डौरोथी नेक्स्ट कुच्छन है वर्स फर्थ डाइड इन दा इयर पर्स वर्थ की डैथ किस एयर में हुई थी option A 1850 option B 1843 option C 1820 option D 70 80 इसके सही आंसर होगा option E उनकी डैथ हुई थी 1850 यानी 1850 में नेक्स्ट कुच्छन है विच बन आप दा फॉलंग पोइम्स इस रिटन वाइब बर्श वर्थ इसमें से कौन सी पोइम बिलियम बर्श वर्थ के द्वारा लिखी गई है option A Ode to duty option B Ode to west wind C Ode to night angle and D Ode on solitude the right answer option A Ode to duty यह विलियम वर्थ वर्थ के द्वारा लिखी गई है next है in which poem verse verse said that we are pressed by heavy laws option A है reckless option B daffodils option C the world is too much with us option D the fountain next question है the second edition of lyrical values came out lyrical values का second edition का आया option A 1798 option B 1800 option C 1815 option D 1830 इसका सही answer होगा option B 1800 यह 1800 में आया था लिरकर बैलर का second edition next question है who said that may my life express the image of a better time more wise desire and simplest manners यह लाइन किसने कहीं है option A Shakespeare B B Milton C Wordsworth D Pope इसका सही answer है option C यह लाइन कहीं है William Wordsworth ने next question है in which poem the ever lines appear और यह poem किस sorry यह lines किस poem में appear हुई है option A the reckless option B the prelude option C nothing option D the fountain इसका सही answer होगा option B the prelude में यह यह लाइन ने दप्रिलूड में कहीं गई है नेक्स्ट कुशन है इन विच प्लेय आप सैक्सपियर एंटी फॉलस स्पीक्स दाफ फॉलॉंग मॉनोलोग्स स्वीट मिस्ट्रेश वाट यूर नेम इस एल्स इसका सही answer होगा option B the comedy of errors नेक्स्ट कुशन है विच नोवल आफ गॉल्सवर्दी अटेक्ट दा आटिफिशल वेनिर अफ अर्वन लाइफ इसका सही answer होगा option C यह fraternity में दिया गया है फ्रेटरिटी केम आउट इन दा इयर फ्रेटरिटी किस इयर में केम आउट हुआ था option A 1904, option B 1905, option C 1909, option D 1911 तो यह fraternity पे लिक आप आया था इसका सही answer है option C यह 1909 यानि 1909 में आया था गॉल्सवर्दी का जो नोवल है स्वान सॉंग यह कब किस इयर में आया था option A 1925, option B 1928, option C 1931, option D 1935 इसका सही answer होगा option B यह 1928 में आया था next question is which play of Shakespeare came out under the title the first part of the contentation where it wixed the two famous houses York and Lancaster कौन सा प्ले आया था इस टार्टल के अंडर, option A Henry 6 part 1, option B Henry 6 part 2, option C Henry 6 part 3 and option D Henry 4 इसका सही answer है option B next question is the ever play came out in the year और यह पिले कब आया था option A 1590, option B 1594, option C 1597, option D 1598 इसका सही answer है option B 1594 शेक्स्पियर's comedy Love Slayer Lost was performed about the year जो सेक्स्पियर की कमेडी Love Slayer Lost was performed अवराप किसी आयर में perform वी थी, option A 1590, option B 1599, option C 16 under 5, option D 1595 इसके सही answer है option D प्रोडेशगे इसका सही answer है option A प्री जीओ कौन है इसका सही answer है option A सैलोग इस प्रेशप्रेज और चू control को कैसा प्रेशन किया है एक्समेर ही आप्समिए बिलेंब एक्समे सही अवे सीलोग स्प्रेड़ेंट्टपिली शेकित सेटती हैं साइड हीरो आप्षण डी प्रीष्ट इसका सही आंसर है औप्षण भी साइलों को ब्लैन प्रेजेंट किया गया है नेक्स्ट पुछन है रोजा लिंड इस दा हीरोण अप्दा प्ली रोजा लिंड किस प्ले की हीरोईन है ऑप्षण इता मर्चेंट ऑफ बैनिस ऑप्षण इसका सही आंसर है ऑप्षण भी यह रोजा लिंड की हीरोईन है नेक्स्ट पुछन है इन एजिव लाइक इट कि अईगा कि अएएगा कि अएगा कि दो भी रेता है जाता लिंड इस प्ले अएगा कि एक बादाए लागा कि लिदो फ्ले प्लेगा कि अग्टन हैं कि इसका प्ले जाएगा जगा है अँट।